कि समसे पहले तो स्वतंत्रता के 75 दिन पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है सुकला एजू कलेक्सी में आज हम लोग अब तक कि इसके पहले वीडियो में आपने जहां पढ़ा था जितना पढ़ा था जश्ट उत्री के बाद हम बढ़ने वाले हैं अब तक आप लोगों झाले सब्कअ निकालना वेख करना तो तुक्षयू होता है लेकिन बच्चों की लिए प्रॉलम् क्या होती है वर्भ मूल निकालना एक हर कदब पर आको वर्ग निकालने का कोई ने कोई बाना तो मैस को मिले जाता है तीक है आप ये पढ़ते समय आप लोगन देखा होगा ये हमारे बच्चों जो भी पढ़ा होगा इसमें उनकी दो पद्धतियां पढ़ी थी एक भाग करके और एक था गुरंधखंड विदी है प्रोजेशन आज हम उन दोनों लेकिन उस चक्तर में जाने के पहले कुसे बिन्द में जाने के पहले आपको कुछ बाते यहां पर याद अखनी पढ़ी दिखिए वन टू फ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट और यह नाइन कर लो प्रोजेशन में यहां से वन टू टू फी फोर फाइट सिक्स सेवन एट नाइट यह दस संख्याएं हैं अगर मैं इसक्वाइर इप एक जोटे मुटे बच्चों को भी याद रहता है यह क्या होता है यह देखिए 1 का वन लो होता है जो एक का स्क्वाइर करेगा तो आएगा 1 2 का कितना होता है 2 का होता है 4 3 का 9 4 का 4 फोजा 16 5 का 5 फोजा 25 और 6 का 36 7 का 49 8 का 64 9 का 81 10 का 100 यह देखी तो आपने यहाँ पर यह आपको याद होगा मैं तो मोल रहाँ याद करें रगना याद आपको होगा है अब इसमें कुछ बात ही आपको समझ दी है वो क्या है देख लेंगे घ्यांगे न 1 का square करेंगे तो जो answer आएगा उसके last में 1 आएगा ही चाहे लास्ट में वन पक्का मिलेगा समझे रहा वह चैनल का square करने पार जो लास्ट रिजित मिलेगा इकाई का अंग जो मिलेगा योनित जो मिलेगा वो फोर होगा अब चाहे तू हो 22 हो 32 हो 42 हो कुछ भी हो वो इसे प्रकार से थी अगर है 3 का square 9 है आप इसमें आपको समझना क्या ध्यान देना सबस्क्राइब जिस डिजित के लास्ट में वन होगा या फिर 9 होगा देखना ध्यान से यह अगर किसी डिजित के लास्ट में 9 होगा तो भी square करने प्लास्ट में वन आएगा नाइन जा एक इती बन अब चैना 19 का करिए चैना 39 कीजिए वन आएगा तो अब ये लास्ट में वन लाने वाले आपके पास दो डिजित होगे एक 1, 11, 21, 31, एक 9, 19, 29, 39, 49, 69 ऐसे उसी प्रकार से अब देखना लास्ट में खोर लाने वाले दो है एक यहाँ, एक यहाँ काउन पॉर्म आएगा जब हम 2 का स्कुर करेंगे तो भी 4 आएगा 8 का स्कुर करेंगे तो भी 4 आएगा अच्छा अगला अगर 3 का करेंगे और 7 का करेंगे तो क्या आएगा नाइन अब 3 सम्झ é ज़र की है 13nek है 23 है ऐसे 3 13 यह है ऐसे नशनु L 717 होगा तो यह आपको देगा लास्ट में 6 खोड का भी स्कॉर करने पे तो 6 आएगा और 6 का एक अकेला 5 है जिसका स्कॉर करने पर 5 आथा है और कोई दिजित 5 के लावा नहीं है तो यह आप यहां पर ध््यान दखेंगे 1 किन में किन में आता है कौन कौन सु डिजिन में 1 आता है 1 में 9 में ठीक है 4 किस में किस में है 4 है 2 में और 8 में 9 किस में है 3 और 7 में 6 किस में है 4 में और 8 में हाई अकेला है ये आपको हमेशा दिमाग में रखना पड़ेगा बाकी सवाल तो आसान हो जाएंगी इसके अलामा और हम कुछ देखें अब यह देखिए एक होता है पूर्ण वर्ग क्या होता है पूर्ण वर्ग का मतलब होता है एक शारी संख्याएं जिसका स्क्वार रूट आप फुल्ली निकाल चकें पूरा निकाल चकें कौन कौन पूर्ण होगा यहां पड़ेखे यह ल्याइक स्क्राइक है 600 फेलिपें चाल यहां रोगन olur निकाले जाकते हैं यौ निकाले जाओ निकाले जा सकते हैं इसका मतलब उसका स्क्वार रूट निकलता है अब जैसे निकलता है लेकि उसके अलावा नहीं निकलता है नाइन कोई तो 33 कोर्ड वर्ग है देखिए कहीं पर है नहीं है इसका मतलब 33 कोर्ड नहीं है अब इसी के सहायता से हम बड़ी-बड़ी संखाओं का वर्ग मूल निकालना सीखेंगे तीक है आजए देखते हैं कौन-कौन संख्या आपके सामने आपके लिए यहां पर मेरे करके अब आपके सामने यहां पर जो कुश्ण दिए क Fehler हैं इसके वर्ग मूल को निकालना है पाला क्या है 5184 जो तर्षा है 3249 चलिए इस दो एक्जाम्पल में समझते हैं फिर आगे बठाते हैं आप जैसे बोले लिए पहले यह देखे लो आपके सामने इसका स्कुरारोट नेकालना है और इसके पहले में बता दिया कि आपके यहां दो पहले पढ़ चुके हैं एक है गोड़न खंड़ी एक है वा इसका मतलब इसका मतलब कि इन फोर कम आता है देखो यहां और यहां इसका मतलब यह वा जो भी हम लोग स्कुरारोट निकालेंगे उसके लास्ट में या तो तू आएगा या तो फिर नाईएगा फिर एक आएगा इतना कर्फंब लेंगे ये फोर कहां कहां आता है फोर एक तो दो में आता है और एक आठ में आता है इसका मतलब यह हुआता है जब आप answer निकालेंगे जब इते solve करेंगे इसके वर्मूर का जो answer आएगा उसके लाह जिट में या तो 2 पाओगे या तो 8 पाओगे कौन से चल जाएगा तो यह 51 है अब यह बताएए यह 51 किन दो पूर्ण वर्मों के बीच में है पूर्ण यह है वन फोर्ट नाइल सिस्टीन कुंडी फैटिशिक्स पॉर्टिनाइल सिस्टी पॉर्टी वर्म हंडेड यह पूर्ण वर्म है तो आप प्रजला कि 49 और 60 की पूर्ण और 64 के बीच में 50 बनाएगा अब यहां पर यह देखिए मत्यकों 51 को आप कभी भी 50 और 52 के बीच मत बोलेगा क्योंकि हम यह संख्या वही लेंगे जो पूर्ण वर्म होगी कंप्रिट स्क्वार होगी ठीक है अब यह देखना 49 किसका स्क्वार है सेवन का कि 84 किसका है एट का बात चलाए ने तो सबसे पाली जो छोटी संख्या है यह वाली यहीं संख्या आपको मिल जाएगी जो कि इसके एंसर में बाय करपाएगी दहाई के स्थान पाएगी तो मन यहाइन की जह रखना है यहां तो यह यह उट रखना है वा गया तो ऑलाकर अपक इसका और इसका कर दो कितना आया 56 को अगर यह multiply करने पर यह जो बचा है 51 अगर 51 छोटा है तो छोटा लेना तू और इससे 56 यह बढ़ा है तो बढ़ा लेना एक अब बताएं आपको क्या मेना 56 से 51 क्या है छोटा है इन दोरों छोटा लेंगे इसका मतलब 5184 का स्क्वार रूट निकलेगा 72 अब यह आपके प्रैक्रिस करने पर डिपेंड करेगा आईए कुछ और देखते हैं दूसरा इसमें आपको और क्लियर हो जाएगा देखिए तो यहां पर लास्ट में है 49 यहां 32 तब 49 के लिए कितने डिजित आते हैं मतलब हम जो लेने वाले हैं जो निकालने वाले हैं उसके एकाई के अस्थान पर यूनिट के प्रेश में या तो थी आएगा या तो से बनाएगा यह क्या आएगा बाद देखेंगे अब देखिए 32 32 यह 32 किन दूर पूर्ण वर्गों के बीच में है 32 25 और 36 के बीच में है मतलब यह 25 और 36 के बीच में अगर यह बाला अंक यह 30 से बढ़ा है तब तो बढ़ा वाले लो और अगर यह वाला अंक जो बचा हुआ है 30 से छोटा है तो छोटा लेलो क्या है देखो जया बढ़ा है ना तो बढ़ा लेगे ठीक अब पहले बाद जब आप 5 औ 6 पा गए यहां पे तो हमेसा यह छोटी वाड़ी संक्या आप लेना और बगल में क्या लेंगे बड़ा की छोटा इससे ये बड़ा है बड़ा लेंगे 7 मतलब यह हुआ 3249 का स्क्वार रोड 57 आने वाला है आई एक प्जामपर और लेते हैं अभी लेंगे हम 5776 इसका हमें निकाल ना अपकर मोझा जाए इसका मिलेगा या तो फोर या तो सिक्स या तो फोर या तो इस वाहंने जो भी आजोल से उसके लार्स … आई और दहाई निकालते हैं यह 57 है 57 किन दो पूर्वर तुम पीश माता है उन्चार्श और 162 में न उन्चार्श का स्वार गूर्ट सेवन उन्चार्श का आठ हो गया तना कम अब आपको यह अंग तो मिल गया अब इसी की पीछे आपको यह तो फोल लगाना है या शिक्स लगाना है इसका बुड़ा करो 56 आप बताएं 56 यह बड़ा है तो बड़ा लेलो चोटा है तो चोटा लेलो यह बड़ा है यह बड़ा लेंगे कौन सा इसका मतलब इसका 5776 का स्कॉयर रोड 76 होने वाला है इस प्रकार से आप बड़ी बड़ी स्कॉयर रोड को आसानी से चुटकी बज्याद कर चकते हैं बस एक काम आवें यहां दखना कि इसमें यह आप ध्यान दखना और दो एक बार आप इसको प्रैक्टिस करने लिए ठी सब्सक्राइब अब मैंने यहां लिखा है कि 625 अब इसका स्कॉयर रोड निकालना है अब ध्यान देना इसमें ट्रिक है क्या है जिस डिजिट के लास्ट में 25 हो उसको सबसे पहले आप 5 ले देना हो गया बचा यह 6 अब 6 के लिए आपको दो नंबर लेने हैं क्रम से एक संख्या उससे जश्टबाद में ऐसा संख्या लेकिए कि गुड़ा करने 6 आ जाए बने वान टू लिया वान टू जा तू नहीं आगा ना टू एंठी लिया अगा आएगा आएगा यह ऐसी संख्या लेना क्रम से कि उनका गुड़ा करने पे 6 आ जाए तो जो चोटा मिला है उसको यह लगा लेना एसर हो गया ठीक है यह देखो पांस मिल गया अब बताएं य जो आए है कि गुड़ा करने पे दो आ जाता है एक दो तो चोटा को ने एक यह लगा लिया तो मैं ने निकाप 72 पचीज चलो इसका इसको अरो करती लिए इसका फाइट मिल देया आका ना आप आप परेंट संख्या है जिसका गुड़ा करने बातार आता है लेकित संख्या संख्या जिसका वर्व निकाला जा सके आप कुछ संख्या ऐसी होती है जिनका हम पूर्वक नहीं होती है पूरा वर्मूल नहीं निकाल पाएंगे उस वीडियो को हम इसकी जश्ट बाद में आपको भिलेंगे और दूसरी बार एक आपसे मैं करना जाओंगा यह जो स्कूल में भाग विधी और गुड़न खंड बिली बताई जाए जाए है वर्मूल निकाले की अगर आपको उसक सकता है आप उस सीखना चाहते हैं तो निक संदे आप कमेंट बाउस जागर बता देंगे तो उसके वीडियो भी मैं आपको जश्ट इसके बाद दे दूँगा आपका कमेंट देख करके एक थैंक्यू फिर मिलेंगे लेक्ट गुलिश्ट कि भुलिश्ट गुलिश्ट यजेवाचर आपको जैस जाया चाहते हैं।